अहिंसा एवं करुणा के अवतार श्रमण भगवान महावीर के पवन पुनीत चरणों में सादर कोटि कोटि वंदन अभिनंदन। आज भारतीय संस्कृति के पर्वों की महान परंपरा में चातुर्मास पर्व का शुभारंभ होने जा रहा है। पूरे देश के अंदर श्रमण संस्कृति के लगभग सोलह हजार jain साधु साध्वियाँ गांव-गांव, नगर-नगर, डगर-डगर विचरण करते करते अपने अपने चातुर्मास स्थलों पर पहुंच चुके हैं और आज से चातुर्मास प्रारंभ हो जाएगा। चातुर्मास केवल jain परंपरा में ही नहीं, वैदिक परंपरा में भी और बौद्ध परंपरा में भी चातुर्मास का विधान है। ये बात अलग है, काल के प्रभाव से कहीं-कहीं पर चातुर्मास करने की व्यवस्थाएं शिथिल हो रही हैं। कुछ साधु सन्यासियों ने चातुर्मास करने के प्रावधान से इनकार कर दिया है, लेकिन फिर भी बहुत बड़ी तादाद के अंदर चातुर्मास किए जाते हैं। चातुर्मास एक आध्यात्मिक जागरण का एक पर्व है, अवसर है, समय है और उस चार महीने के समय का साधु संत आध्यात्मिक दृष्टि से सदुपयोग करते हैं। चार महीने एक स्थान पर स्थापित हो जाते हैं और चार महीने एक स्थान पर स्थापित होने के पीछे एक सोच है, एक विचार है। यदि हम मोटे तौर पर मौसम के बारे में विचार करें तो बारह महीनों के अंदर बरसात भी आती है, कड़कती सर्दी भी पड़ती है और समय आने पर बरसात भी होती है। जब बरसात होती है तो प्रकृति अपना स्वरूप बदलती है। आप और हम देखते हैं, आज तो पक्की सड़कें बनने लग गई हैं। एक जमाना था कि सड़कें पक्की नहीं हुआ करती थी, कच्ची पगडंडियां होती थी, कच्चे मार्ग होते थे और नदियों के ऊपर पुल इत्यादि बनने की प्रथाएं और परंपराएं भी नहीं थी या एक टेक्निक नहीं थी। लेकिन समय बदला, आज नदियों के ऊपर पुल बनने लग गए हैं और बरसात के मौसम में यूं आज पहले की अपेक्षा आना जाना आसान हो गया है, लेकिन फिर भी बरसात के समय में प्रकृति में बहुत कुछ परिवर्तन हम और आप देखते हैं। जगह जगह बाढ़ आती है, जगह जगह पानी भर जाता है, सूक्ष्म बादल अनेक प्रकार के जीवों की उत्पत्ति होती है और आम आदमी का भी इधर से उधर आना जाना आसान नहीं होता है।
तो हमारे प्राचीन ऋषि मुनियों ने, तीर्थंकर भगवंतों ने, आचार्यों ने इन सब चीजों को देखते हुए चातुर्मास काल में साधु संत सन्यासियों को एक स्थान पर रहने का प्रावधान किया कि जहां उनका मन हो उस शांत एकांत स्थान पर चातुर्मास करें। और चातुर्मास करने के लिए हमारे यहाँ बारह प्रकार के तपों में एक तप का नाम आता है प्रतिसंलीनता तप। प्रतिसंलीनता तप का अभिप्राय है कि जीवों की रक्षा के लिए साधु अपनी बाह्य गतिविधियों को सीमित कर दे और एक क्षेत्र विशेष में यदि वो रहता है और उस दौरान अपने जप तप स्वाध्याय चिंतन अध्ययन करता है तो ये सब प्रतिसंलीनता तप है। और वास्तव में साधु साध्वियों का लक्ष्य है कि चातुर्मास काल में जीवों की उत्पत्ति हो जाती है। ऐसे ऐसे जीव जो कभी दिखाई नहीं देते वो चातुर्मास काल में दिखाई देते हैं। लट है, गिजाई है, केंचुए हैं, दुनिया भर के रंग बिरंगे कीट पतंगे हैं, वो सब उत्पन्न होते हैं। उत्पन्न होकर के आसपास के वातावरण में घूमते हैं और व्यक्ति इन जीवों की रक्षा के लिए अपने आप की गतिविधियों को सीमित कर दे, ये चातुर्मास का लक्ष्य है। हमारे यहाँ तो चातुर्मास काल में आम व्यापारी व्यापार के लिए बाहर नहीं जाते, आम आदमी घूमने के लिए नहीं जाता कि बरसात का मौसम है, अपने घर में बैठे, ऐसा एक विचार रहा है। हालांकि आज थोड़े साधन अच्छे हो गए हैं तो लोग बाहर चले जाते हैं, लेकिन चातुर्मास के पीछे जो हमारी सोच प्राचीन काल से रही है वो यही है कि चातुर्मास काल में विभिन्न प्रकार के जीवों की उत्पत्ति होती है, इसलिए साधु संत चार महीने विचरण नहीं करते, विहार नहीं करते, एक स्थान विशेष पर जो है वो स्थित हो जाते हैं। हालांकि संतों की एक चर्या में हम और आप सभी अनुभव करते हैं कि संतों को विहार करना अच्छा लगता है, विचरण करना अच्छा लगता है, एक जगह टिकना संतों को अच्छा नहीं लगता है। हालांकि चातुर्मास में रुकना एक मजबूरी है और धर्म का आदेश ऐसा है कि चातुर्मास काल में एक स्थान पर रुकना है, लेकिन हमारे साधु संत सन्यासी युगों युगों से गांव-गांव, नगर-नगर, डगर-डगर पाद विहार करते रहे हैं, पैदल विचरण करते रहे हैं। और एक जगह तो कहा है विहार चर्या मुनिनम पसत्था, कि विहार चर्या जो है मुनियों को प्रिय है, प्रशस्त है, अच्छी है, सुंदर है, उनको पसंद है।
आप और हम देखते हैं बहुत से साधु साध्वियों को उम्र के प्रभाव से कुछ रोग तकलीफें प्रारंभ हो जाती हैं। किसी को घुटने की तकलीफ, किसी को कमर की तकलीफ भी होती है, किसी को हार्ट संबंधी तकलीफ होती है, किसी श्वास की तकलीफ होती है, लेकिन फिर भी आठ महीने गांव-गांव, नगर-नगर, डगर-डगर विहार करते हैं, कष्ट उठा कर के भी विहार करते हैं। ये ध्यान रहे, विहारचर्या मुनियों की साधना के अनुकूल है। जब साधु संत सन्यासी विचरण करते हैं, जन जन के बीच में जाते हैं और जनता के जीवन आचार विचार व्यवहार को नज़दीक से देखते हैं, सामाजिक धार्मिक और ग्रस्त की समस्याओं को नज़दीक से देखते हैं और उनका चिंतन उन बाह्य वातावरण को लेकर के चलता है। और संत धर्म अध्यात्म के साथ साथ फिर जन जीवन की समस्याओं के समाधान भी उसके लिए फायदेमंद है और विभिन्न प्रकार के ज्ञान विज्ञान को अपने जीवन के अंदर वो प्राप्त करता है विचरण के माध्यम से। एक संस्कृत के विद्वान कवि ने एक श्लोक के माध्यम से कहा है, आयुक्त है प्राणदो लोके, वियुक्त साधु वल्लभ है, प्रयुक्त सर्व विद्वेषी, केवल स्त्री सुवल्लभ है। अर्थात वो संस्कृत कवि ये कहता है कि एक ऐसा छोटा सा अच्छा सा शब्द है जिस शब्द के प्रारंभ में आ लगा दें तो सबको प्रिय हो जाता है, और उसी शब्द के प्रारंभ में वी लगा दें तो वह साधुओं को प्रिय हो जाता है, और उसी शब्द के प्रारंभ में प्र लगा दें तो किसी को भी प्रिय नहीं होता, और यदि कुछ भी ना लगाएं तो महिलाओं को वो खास तौर पर प्रिय होता है। ऐसा रहस्य में शब्द है हार। हार के प्रारंभ में जब हम आ लगा देते हैं तो बनता है आहार। आहार कहते हैं भोजन को। भोजन जहां आम आदमी को चाहिए वहां साधु सन्यासी को भी चाहिए। प्रत्येक प्राणी मात्र को आहार की आवश्यकता रहती है। तो हार शब्द के प्रारंभ में आ लगा देते हैं तो आहार बनता है और आहार सबको चाहिए तो ये सबका प्रिय है। फिर हार शब्द के प्रारंभ में वी लगा देते हैं तो शब्द बनता है विहार। विहार का मतलब है साधु संत सन्यासियों का विचरण।
गांव-गांव, नगर-नगर, डगर-डगर पाद विहार करना, पैदल चलना, पैदल चल के जन जन तक पहुंचना, धर्म का संदेश पहुंचाना। तो विहार जो है ये मुनियों को, साधुओं को, सन्यासियों को प्रिय है। और हार शब्द के प्रारंभ में प्र लगा देते हैं तो बनता प्रहार। प्रहार कहते हैं चोट, मारना, किसी को आघात पहुंचाना, प्रहार। ये किसी को भी प्रिय नहीं है, मनुष्यों को प्रिय नहीं है, पशु पक्षी को प्रिय नहीं है, प्राणी मात्र को प्रिय नहीं है, तो ये किसी को भी प्रिय नहीं है। लेकिन हार शब्द के प्रारंभ में कुछ ना लगाएं तो शब्द बनता केवल मात्र हार। और हार, गले का हार सबको प्रिय है। महिलाओं को गले का हार सोने का हो, डायमंड सेट हो, कुछ भी हो, बड़ा प्रिय है। पुरुष लोगों को गले में चेन डालते हैं, वो भी उनको प्रिय है। किसी के आदर मान सम्मान के लिए गले में फूलों का या अन्य कोई हार डाल दें, वो उनको प्रिय है कि हमारा स्वागत हुआ, हमारा सत्कार हुआ, हमारा सम्मान हुआ। तो हार शब्द जो है सम्मान का प्रतीक है। लेकिन यहाँ जो कहने का अभिप्राय है कि विहार मुनियों को प्रिय है। विहार चर्या मुनिनम पसत्था। और संतों के विचरण के बारे में कहा गया है, बहता पानी निर्मला, पड़ा गदीला होए, साधु संत रमता भला, दागने लागे कोय। कहा गया कि बहता पानी निर्मला, कि पानी बह रहा है, चट्टानों से टकरा कर के पानी आगे बढ़ रहा है, तो पानी निर्मल रहता है, स्वच्छ रहता है, प्रदूषित नहीं होता है। पड़ा गदीला होए, झरने का पानी हो, नदी का पानी किसी गड्ढे में जाके कैद हो जाए, फंस जाए, वहीं पड़ा रहे तो परिणाम है सड़ेगा, सड़ेगा, बदबू पैदा होगी, मच्छर पैदा होंगे, जीव उत्पत्ति होगी और पानी पीने के योग्य नहीं रहेगा। तो ऐसी उपमा देके का साधु संत रमता भला, दागने लागे कोई। साधु संत रमते भले हैं, विचरण करते हुए अच्छे लगते हैं, और विचरण करने से आम जनमानस को साधुओं के दर्शन, प्रवचन, सत्संग आदि का लाभ निरंतर प्राप्त होता है। चातुर्मास तो बड़े-बड़े संघों में हो जाते हैं, लेकिन गांव-गांव, नगर-नगर, डगर-डगर में छोटे-छोटे लोग, छोटा-छोटा एक समूह वहाँ निवास करता है, तो साधुओं के जाने से उनको भी एक नई ऊर्जा की प्राप्ति होती है। तो विचरण करना साधु संतों के लिए भी हित में है और संघ, समाज और देश और राष्ट्र के हित में भी है। और सदियों से भारतीय संस्कृति के ऋषि मुनि, साधु संत संन्यासी विचरण को प्रधानता देते रहते हैं। और जो आजकल आधुनिक संत संन्यासी बड़े बड़े आश्रम बना करके एक जगह रहने प्रारंभ कर देते हैं, तो वहाँ मोह, आसक्ति, राग, विकृतियाँ, अनेक प्रकार के दोष ये उत्पन्न होने प्रारंभ हो जाते हैं। और ऐसे स्थानों पर लंबे समय तक रुकने से प्रेम मोह में बदल जाता है, सत्संग आसंग में बदल जाता है और श्रद्धा अंधानुराग में परिवर्तित हो जाती है। और ये सब चीजें साधु जीवन के लिए किसी ग्रहण से कम नहीं है। करुणामूर्ति महात्मा बुद्ध ने कहा भिक्षुओं के लिए, चरत भिक्खवे चरिकाम, चरत भिक्खवे चरिकाम बहुजन हिताय बहुजन सुखाय, कि हे भिक्षुओं तुम विचरण करो, हे भिक्षुओं तुम जाओ पब्लिक के बीच में, समाज के बीच में जाओ, विचरण करो। किस लिए जाओ? बहुजन हिताय, बहुत सारे लोगों के हित के लिए, बहुत सारे लोगों के कल्याण के लिए और बहुत सारे लोगों के सुख के लिए तुम जनता जनार्दन के बीच में जाओ। हालांकि सदियों से साधु संत सन्यासी विचरण करते रहे हैं, लेकिन आज काल का प्रभाव साधु संत सन्यासियों के विचरण में भी परिवर्तन ला रहा है। बहुत सी परंपराओं के साधु संत सन्यासी वाहन का प्रयोग करने लगे हैं, लेकिन आज भी jain मुनियों में अपवाद छोड़ दें तो अधिकांशतया साधु संत सन्यासी पैदल विचरण कर रहे हैं। और भी बहुत सारी परंपराओं के साधु संत सन्यासी पैदल विचरण करते हैं, लेकिन पैदल विचरण पर आज के समय में दुर्घटनाओं ने बड़ी भारी समस्या खड़ी कर दी है। साधु पैदल चलते हैं, वही नेशनल हाईवे, स्टेट हाईवे, कच्चे मार्ग रहे नहीं और वाहनों की गतियां तेज हो रही हैं, वाहनों की संख्या बढ़ रही है, आपाधापी है, ओवरटेक करते हैं। परिणाम ये है, साल में अनेक साधु संत सन्यासियों की सड़क दुर्घटना में स्वर्गवास के समाचार भी आम जनता को, साधु संतों को, समाज को, सबको प्राप्त होते हैं। लेकिन साधुओं का साहस है, संघ समाज का सहयोग है कि आज भी हमारे लगभग सोलह हजार jain साधु साध्वियाँ गांव-गांव, नगर-नगर, डगर-डगर आठ महीना विचरण करते हैं। हालांकि इस विचरण काल में संघ समाज अपने कर्तव्य का निर्वहन करता है, विहार करवाता है, आहार की व्यवस्था देखता है, रुकने की व्यवस्था को देखता है। ये सब साधु संत सन्यासी अपने आत्मबल के आधार पर आज भी विचरण कर रहे हैं और ये परंपरा भगवान महावीर की इसी प्रकार चलती रहेगी, ऐसा मुझे विश्वास है।